हेलो गाइस, आज की वीडियो में हम आपको गिद्धों के बारे में सात आश्चर्यजनक बातें बताने वाले हैं। पहले हम यह समझ लेते हैं कि गिद्ध चिड़िया क्या है। गिद्ध एक ऐसा पक्षी है जिसकी खानपान की आदतें पारिस्थितिकी तंत्र या ecosystem के लिए जरूरी है, हालांकि इसके लिए उसे श्रेय शायद ही दिया जाता है। पिछले एक दशक के दौरान भारत, Nepal और Pakistan में उनकी तादाद में पचानवे प्रतिशत तक की कमी आई है और ऐसे ही रुझान पूरे Africa में देखे गए हैं। दोस्तों, अब हम आपको गिद्धों के बारे में सात ऐसी आश्चर्यजनक बात बताएंगे। वीडियो में अंत तक बने रहिएगा और अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, क्योंकि मैं इस चैनल पर इसी प्रकार की इंटरेस्टिंग जानकारी देती रहती हूँ। नंबर वन, बुलंद उड़ान। गिद्ध सबसे ऊंची उड़ान भरने वाला पक्षी है। इसकी सबसे ऊंची उड़ान को रूपेल्स वेंचर ने सन 1973 में आइवरी कोस्ट में सैंतीस हजार फीट की ऊंचाई पर रिकॉर्ड किया था, जब इसने एक हवाई जहाज को प्रभावित किया था। ये ऊंचाई एवरेस्ट उनतीस हजार उनतीस फीट से काफी अधिक है और इतनी ऊंचाई पर ऑक्सीजन की कमी से ज्यादातर दूसरे पक्षी मर जाते हैं, लेकिन गिद्ध असाधारण वातावरण में भी सांस ले सकते हैं। गिद्ध भोजन की तलाश में एक बड़े इलाके पर नजर डालने के लिए अक्सर ऊंची उड़ान भरते हैं। नंबर टू, Africa के सबसे बड़े पेटू। Africa आने वाले प्रत्येक पर्यटक को लगता है कि जंगली जानवरों को खाने वालों में सबसे आगे शेर, हाइना, तेंदुए, चीते, जंगली कुत्ते और गीदड़ हैं, लेकिन ऐसा है नहीं, जहां एक अनुमान के मुताबिक हर साल मृत पशुओं का सड़ा मांस और कंकाल कुल चार करोड़ टन से अधिक होते हैं। इसके केवल छत्तीस प्रतिशत हिस्से को खा सकते हैं और बाकी गिद्धों के हिस्से में आता है। इस संसाधन के लिए जीवाणु और कीड़े गिद्धों से मुकाबला करते हैं, लेकिन इसके बावजूद गिद्ध ही सबसे बड़े उपभोक्ता है। गिद्ध बीमारियों को फैलने से रोकने के साथ ही जंगली कुत्तों जैसे अन्य मुर्दाखोरों की संख्या को सीमित रखने में भी मददगार साबित होते हैं। नंबर तीन, कोई सरहद न इन्हें रोके। गिद्ध अपने भोजन के लिए काफी अधिक दूरी तय कर सकते हैं। रूपेल्स वेंचर ने हाल में एक गिद्ध को तंजानिया स्थित अपने घोंसले से उड़ान भरते हुए केन्या के रास्ते सूडान और इथोपिया तक सैर करते हुए कैमरे में कैद किया। शोधकर्ताओं के एक अंतर्राष्ट्रीय दल ने पाया कि सूखे के दौरान केन्या के मसाई मारा रिजर्व से ये पक्षी जंगली हिरणों का पीछा करते हुए अपने भोजन की तलाश में दूसरे स्थानों तक जाते हैं। सीमाओं को पार करने की इस आदत के कारण इन पक्षियों को परेशानी भी उठानी पड़ती है।
एक बात तो सऊदी अरब में स्थानीय मीडिया ने इन पक्षियों पर इजरायली जासूस होने का आरोप भी लगा दिया। नंबर फोर्थ, करामाती पेशाब। तुर्की के गिद्ध अपने पैरों पर पेशाब करते हैं और उनकी ये आदत आपको भले ही अच्छी न लगे, लेकिन वैज्ञानिकों का अनुमान है कि उनकी इस आदत से उन्हें बीमारियों से बचने में मदद मिलती है। सड़े हुए मांस पर खड़े होने के कारण गिद्धों के पैरों में गंदगी लग जाती है और ऐसा अनुमान है कि गिद्धों के पेशाब में मौजूद अम्ल उनके पैरों को कीटाणुओं से मुक्त बनाने में मदद करता है। नंबर फाइव, असीमित विस्तार। दक्षिण अफ्रीकी केप गिद्ध एक सीध में करीब 1000 किलोमीटर तक की दूरी तय करने के लिए बिजली के विशाल खंभों का अनुसरण करते हैं। ऐसी मानवनिर्मित चीजों की मदद लेने के अपने जोखिम भी हैं। बिजली के खंभों पर ठहरने या घोंसला बनाने से तारों से चिपक जाने और करंट लगने का जोखिम रहता है। डॉट बिजली के तार निजी खेतों से भी गुजरते हैं और भोजन की तलाश में इन स्थानों पर घूमने के दौरान जहर की चपेट में आने की आशंका भी बनी रहती। नंबर सिक्स, विविधतापूर्ण खानपान। ये सही है कि गिद्धों को सड़ा हुआ मांस और मृत पशुओं को खाने के लिए जाना जाता है, लेकिन सभी गिद्ध केवल सड़ा हुआ मांस नहीं खाते हैं। जैसा कि नाम से ही जाहिर होता है, पाम नट vulture गिद्ध कई तरह के अखरोट, अंजीर, मछली और कभी-कभी पक्षियों को भी खाता है। कंकालों के मुकाबले इसे कीड़े और ताज़ा मांस पसंद है। गिद्धों की सबसे बड़ी अफ्रीकी प्रजाति लैपेटफेस्ट vulture के पंख 2.9 मीटर तक चौड़े होते हैं और इसे मुर्गी के जिंदा बच्चे भोजन के रूप में अधिक पसंद है। नंबर सात, मजबूत पेट। बेडर्ड vulture दुनिया का एकमात्र ऐसा जानवर है जो अपने भोजन में 70 से 90 प्रतिशत तक हड्डियों को शामिल कर सकता है और उनके पेट का अम्ल उन चीजों से भी पोषक तत्व ले सकते हैं जिसे दूसरे जानवर छोड़ देते हैं। गिद्धों के पेट का अम्ल इतना शक्तिशाली होता है कि वो हैजे और एंथ्रेक्स के जीवाणुओं को भी नष्ट कर सकता है, जबकि दूसरी कई प्रजातियां इन जीवाणुओं के प्रहार से मर सकती हैं। दोस्तों, अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। Thank you.